Hello everyone, welcome back to my channel Jadoun Indian kitchen.
आज हम बनाएंगे Condensed Milk से बिना चाशनी के besan ki barfi. इन्हें बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए besan ki barfi बनाना स्टार्ट करते हैं। besan ki barfi बनाने के लिए सबसे पहले हम गैस ऑन करके एक कढ़ाई रखेंगे और उसमें टू टेबल स्पून के करीब हम इसमें देसी घी ऐड करेंगे और साथ ही इसमें फोर टेबल स्पून के करीब हम इसमें बेसन ऐड करेंगे। बेसन को लो टू मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए भूनेंगे। बेसन को हमने पहले से ही छान कर ले लिया था। अब हम इसे लगातार इसी तरह से चलाते हुए भूनेंगे जिससे कि इसका कच्चापन दूर हो जाए और अच्छी सी खुशबू आने लगे। बेसन को भूनने में पंद्रह से बीस मिनट का समय लगता है। आप देख सकते हैं हमने बेसन को भून लिया है और इसमें से अच्छी सी खुशबू भी आ रही है। इसका कलर भी हल्का सा चेंज हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे अमूल का ये Condensed Milk. इसे थोड़ा थोड़ा करके ऐड करते जाएंगे और चलाते जाएंगे। हमने इसमें से आधा Condensed Milk ऐड किया है और दो से तीन मिनट के लिए चलाते हुए हम इसे भूनेंगे। दो बड़े चम्मच के करीब हम इसमें बूरा ऐड करेंगे। आप चाहें तो चीनी को बारीक पीसकर भी ऐड कर सकते हैं या फिर आप इसमें तगार ऐड कर सकते हैं। अब हम बूरा कम इसलिए ऐड किया है क्योंकि बूरा इसमें हमने Condensed Milk ऐड किया है। Condensed Milk मीठा होता है, इसलिए हमने इसमें बूरे की मात्रा कम रखी है। अभी मिश्रण आपको थोड़ा सा सूखा लग रहा है, इसे हम लगातार चलाते रहेंगे। देखिए हमारा मिश्रण थोड़ा सा सूखा लग रहा है। अब हम इसमें वन टेबल स्पून के करीब घी और ऐड करेंगे और चलाते हुए लो फ्लेम पर मिक्स करेंगे। आप अभी आपको ये सूखा लग रहा है, थोड़ी देर में जमने की कंसिस्टेंसी में आ जाएगा। अब हम इसमें कुछ कटे हुए बादाम ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आप ये बादाम नहीं डालना चाहते तो आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। अगर आप इन्हें ना भी डालना चाहें तो आप स्किप कर सकते हैं। लो फ्लेम पर चलाते रहेंगे। दो से तीन मिनट में मिश्रण जमने की कंसिस्टेंसी में आ जाएगा। आप देख सकते हैं मिश्रण जमने की कंसिस्टेंसी में आ गया है और ये कढ़ाई से बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है और इसने घी भी छोड़ना शुरू कर दिया है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। आप बर्फ़ी जमाने के लिए हमारा मिश्रण बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे लगातार दो से तीन मिनट के लिए चलाएंगे क्योंकि अभी हमारी कढ़ाई थोड़ी सी गर्म है। अब हम इसमें एक प्लेट में घी लगाकर तैयार कर लेते हैं। उसके लिए हमने पहले से ही प्लेट में घी लगाकर तैयार कर लिया है। मिश्रण को अच्छे से स्पैचुला की मदद से फैलाएंगे और एक अच्छे चम्मच से अच्छे से सेट करेंगे। हमने मिश्रण को अच्छे से सेट कर लिया है।
अब हम इस, इसमें कटे हुए बादाम से ऊपर से गार्निशिंग करेंगे। इसे हम आधे घंटे के लिए रूम टेम्परेचर पर सेट होने देते हैं। आधे घंटे के बाद हम चेक करेंगे। आधा घंटा हो चुका है। अब हम चेक कर लेते हैं। हम देख सकते हैं आप, हमारी मिश्रण बहुत ही अच्छी तरह से जम गया है। अब हम चारों तरफ से चाकू की सहायता से हमने इसके किनारे निकाल लिए थे। आप भी इसी तरह से निकालें और प्लेट को उल्टा करके दो से तीन बार हाथ से टैप करें। ऐसा करने से मिश्रण बहुत ही जल्दी आसानी से बाहर आ जाता है। आप देख सकते हैं कितनी आसानी से बाहर निकल कर आ गया है। अब हम इसे पलट कर सीधा कर लेते हैं। इसके किनारों को हाथों से सेट कर लेते हैं। अब हम इसके पीसेस कट कर लेते हैं। पीसेस आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग छोटे या बड़े रख सकते हैं। मैंने इसके पीसेस कट कर लिए। देखिए कितनी आसानी से पीस निकल रहे हैं। इन्हें हम एक प्लेट में निकाल देते हैं। besan ki barfi बनकर के तैयार है। मैं आपको एक पीस तोड़कर दिखाती हूँ। देखिए कितनी सॉफ्ट बर्फ़ी बनी है। यकीन मानिए गाइस, बहुत ही टेस्टी बर्फ़ी बनती है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें। अगर आप मेरी इसी तरह की नई नई वीडियोस देखना चाहते हो तो मेरे चैनल Jadoun Indian Kitchen को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. Bye bye guys.